Hello friends, very good morning to all of you और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और डेली सुबह दस बजे की जो आपकी क्लास है लैंग्वेज क्लास, उसको कंटिन्यू करते हुए हम आज का सेशन देखेंगे। पूरे तीस क्वेश्चन हमेशा की तरह दस दस आपके तीनों लैंग्वेज से, यानी कि हिंदी, English और संस्कृत, क्योंकि तीनों ही आपके supertet में कंपलसरी हैं। या आप कोई भी टेट एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें से दो सब्जेक्ट आपके दो लैंग्वेज जो है कंपलसरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन फिर बिना टाइम वेस्ट किए। जितने भी लोग जुड़ चुके हैं सभी को गुड मॉर्निंग और रिप्लाई करने के लिए रेडी हो जाइए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नहीं किया अभी तक तो। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो वर्तनी से एक प्रश्न आता है आपका, यूपी टेट में भी आता ही है। तो फटाफट से देख लीजिए, हासिल बोलूँगी नहीं, बोलने से समझ में आ जाता है, आप देख के गेस करिए। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे जो सही उत्तर होता है, क्योंकि शुद्ध वर्तनी पूछा है, अशुद्ध नहीं पूछा है। आपका ऑप्शन नंबर डी हिंदुस्तान बिल्कुल सही लिखा है। बाकी ये हासिल में छोटी की मात्रा होनी चाहिए, तत्कालिक जो है तात्कालिक होगा और सार्वजनिक होता है। हिंदुस्तान पूरी तरह से सही है। राम बहुत तेज विद्यार्थी है, इस वाक्य में बहुत जो है वो क्या है? विशेषण है, क्रिया विशेषण है, प्रविशेषण है या भाववाचक संज्ञा है? तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे तेज जो है प्रविशेषण होता है, क्योंकि राम की विशेषता बताई जा रही है कि वो कैसा है, बहुत तेज है। हालांकि तेज क्या, वो तेज का किस सेंस में यूज़ होता है वो एक अलग चीज़ हो जाती है, इस वजह से यहाँ पे प्रविशेषण की कैटेगरी में आ जाता है। भेद खुलने के अर्थ को व्यक्त करने वाला मुहावरा कौन सा है? कलई खुलना, पॉलिश खुलना, भंडा फोड़ होना या फिर दूध का दूध पानी का पानी होना। तो जो है भेद खुलना, ये कलई खुलना इसके लिए सबसे ज़्यादा पॉपुलर मुहावरा हो जाता है। सूर्योदय हुआ और सड़कों पर चहल पहल थी, ये कैसा वाक्य है? मिश्र वाक्य, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य या फिर संदेहवाचक वाक्य? ये आपका क्योंकि इसमें और लगा है, देखिए कंजक्शन से जब जुड़ा होता है कोई भी दो, एक, एक ये आपका वाक्य हो गया सूर्योदय हुआ, एक हुआ सड़कों पर चहल पहल थी। अगर इन दोनों को हम अलग अलग भी लिखते हैं तो दोनों का सेंस बनता है, और लगा के इसे जोड़ा गया है, ठीक है, तो इस वजह से यहाँ ये आपका संयुक्त वाक्य हो जाता है। अब यहाँ पे क्या करना है कि ये वाक्य को कुछ हिस्सों में बांट दिया गया है, आपको बताना है कि कौन से हिस्से में त्रुटि है। शिक्षा का प्रसार इतना हो चुका है पर स्त्रियों के प्रति लोगों का दृष्टिकोण पूर्ववत सा पूर्ववत सा संकुचित है। अगर आपको लगता है ये पूरा सही है तो आप ये डी वाला, कोई त्रुटि नहीं है, ये वाला गेस कर सकते हैं।
तो यहाँ पे जो सही है आपका आंसर वो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। सी में गलती है, क्या गलती है? यहाँ पूर्ववत के साथ सा लगाने का कोई सेंस नहीं था, पूर्ववत संकुचित है या तो पूर्ववत या फिर पहले सा, ठीक है, पूर्व सा ये हो जाता, तो पूर्ववत के साथ सा आपको नहीं लगाना है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होता है। भारतेंदु ने किस पत्रिका का संपादन किया? हिंदी प्रदीप, इंदु, कवि वचन सुधा, भारत बंधु। और सही उत्तर होता है यहाँ पे आपका कवि वचन सुधा, सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न पे। अगला देखेंगे, शब्दकोश में कौन सा शब्द सबसे पहले आएगा? यानी डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लगाते हैं वर्ड्स को, उसके हिसाब से इन चारों वर्ड्स में सबसे पहले जो है कौन सा शब्द आएगा। अ तो देखिए सब में है, जब कभी भी ऐसा तो पहला ही आप अक्षर देखते हैं वो सब में है, इसके बाद फिर आप दूसरा देखते हैं, दूसरे में भी है स, स सब में है। अब तीसरा देखिए, एक में आधा म है, एक में म है, उसमें अंक की मात्रा लगी है, एक में ह है, एक में म ही है। चलिए देख लेते हैं क्या होता है सही उत्तर। तो यहाँ पे आपका, क्योंकि पहले ह से पहले जाहिर सी बात है म आ जाता है, तो म वाले ही होंगे, और म में भी फिर आधा म जिसमें लगा है वो सबसे पहले हो जाएगा, ये सही उत्तर होता है, क्योंकि मात्राओं को भी हमें देखते चलना होता है। चंद्रोदय, जैसे मान लीजिए कहीं पे भी म भी लिखा है और म पे जैसे मान लीजिए आ की मात्रा लगी है और कहीं पे म पे ई की मात्रा लगी है, तो जाहिर सी बात है पहले ये आ की मात्रा वाला आएगा। चंद्रोदय में संधि है क्या? दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि या फिर यण संधि। चंद्रधन उदय इसका बनता है आपका विच्छेद। अब फटाफट से गेस कर लीजिए। तो यहाँ सही उत्तर होगा आपका गुण संधि हो जाती है, बिल्कुल सही, आदगुण सूत्र से। निर्विवाद में कौन सा समास है? कर्मधाराय, अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास या बहुव्रीहि समास। तो निर्विवाद में जो आपका सही उत्तर होता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे अव्ययी भाव समास है। जब पहला पद अव्यय हो तो वहाँ पे आपका अव्ययी भाव समास होता है। उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? अपकर्ष, परामर्श, संघर्ष या विमर्श। और सही उत्तर यहाँ पे होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, अपकर्ष। इसी के साथ चलिए अब देख लेते हैं कुछ संस्कृत के प्रश्न। द्वयधिकम पंचशतम ये किस संख्या का शोधक है? तो यहाँ पे आपको बताना है कि ये जो है संस्कृत से लिखा है, ये कौन सी संख्या का नाम लिखा है? 205, 250, 502 या फिर 52।
चलिए देखेंगे, सही उत्तर होगा यहाँ पे आपका द्वय अधिकम यानी कि पंचशतम यानी कि पाँच सौ में दो अधिक, ठीक है, दो अधिक तो कितना हुआ? पाँच सौ दो हुआ। ये मैंने ऑलरेडी पढ़ाया है कि गिनती आप किस तरह से बनाएंगे, किस तरह से लिखेंगे। वीडियो होगी आपको संस्कृत वाली प्लेलिस्ट में मिलेगी। ऑप्शन नंबर सी सही होता है यहाँ पे। माहेश्वर सूत्र किस वर्ग का, मतलब माहेश्वर सूत्र में किस वर्ण होना चाहिए था, यहाँ पे किस वर्ण का दो बार प्रयोग हुआ है? जो आपके चौदह माहेश्वर सूत्र होते हैं, जब आप उनको लिखेंगे या पढ़ेंगे तो उसमें एक वर्ण है ऐसा जो दो बार प्रयुक्त होता है, वो कौन सा है वही बताना है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर ए अड़ा, ठीक है, अड़ा। अगली बार अगला देखेंगे, काव्यादर्श की रचना किसने की है? भास, दंडी, भारवी, शूद्रक। पता है साहित्य से नहीं है आपका सिलेबस, साहित्य का नहीं है, लेकिन क्योंकि इस बार हमें सब कुछ प्रिपेयर करके रखना है, एक क्योंकि पेपर का हाल आप देख रहे हैं कैसा आता है, कुछ भी आता है, हर सिचुएशन के लिए अपनी तरफ से तो तैयारी रखनी है, बाकी तो फिर देखा जाएगा, है ना। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए वो होता है ऑप्शन नंबर बी दंडी। अगला प्रश्न देखेंगे, वैदिक संस्कृत में प्रयुक्त एकमात्र लकार कौन सा है? संस्कृत में लकारों की संख्या दस है, इसमें से वैदिक संस्कृत में सिर्फ एक लकार प्रयुक्त हुआ है, वो कौन सा है ये बताना है। तो वैदिक संस्कृत में लेट लकार प्रयुक्त हुआ है। अच्छा क्वेश्चन, इसको याद कर लीजिए। संस्कृत में भविष्य काल के लिए प्रयोग किया जाता है कौन से लकार का? लट लकार, लिट लकार, लोट लकार या लंग लकार? तो यहाँ पे लिट लकार जो है सही उत्तर होता है और आपको ये सब याद होना चाहिए कि वर्तमान काल के लिए कौन सा लकार होता है, ठीक है, भूतकाल के लिए ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। ए तथा ए का उच्चारण स्थान क्या होगा? एक प्रश्न निश्चित रूप से उच्चारण स्थान से रहता है आपका। कंठ तालु दोनों कोई नहीं। और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी दोनों, ठीक है। ए दैतो कंठ तालु इसका सूत्र होता है, तो उसमें आपका कंठ तालु दोनों आया सूत्र में, तो दोनों होता है इसका सही आंसर। अतिधन आचारः, अत्याचारः, इसमें कौन सी संधि है? ऑलरेडी संधि करके बता दिया है, आप देख रहे हैं ई जुड़ रहा है, अ जुड़ रहा है, यहाँ पे क्या हो जा रहा है, तो इस हिसाब से आप आराम से गेस करिए कौन सी संधि है। यण, वृद्धि, अयादि, गुण। तो बिल्कुल यहाँ पे इको यणचि सूत्र से यण संधि हो जाती है। भानु शब्द का चतुर्थी एक वचन का रूप क्या होगा? भानोह, भानुवे, भानुना, भानून।
और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी भानवे। ठीक है, शब्द रूप धातु रूप निश्चित रूप से इनसे आते हैं, पढ़ के ही जाना है इसको हर हाल में। और अभी से आप करना स्टार्ट कर देंगे याद करना थोड़ा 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 करके भी, तो एग्जाम तक आई थिंक आपको इतना पर्याप्त याद हो जाएगा कि आप कुछ भी आ जाए कर लेंगे। नृ मनुष्य शब्द का सप्तमी एक वचन में रूप क्या होगा? नुह, नृषु, नरी, नरः। तो सही उत्तर होता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी नरी। अस्मद शब्द का द्वितीय एक वचन का रूप होगा क्या? मम, माम, मया, मे। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी माम, ये करेक्ट आंसर हो जाता है। अब आ जाते हैं हम थोड़ा सा अपने English के क्वेश्चन में, क्योंकि आना तो है ही और दस नंबर का वेटेज रहता है, तो इसे भी इग्नोर हम नहीं कर सकते हैं, अटैम्प्ट करना ही पड़ेगा। तो बेहतर होगा कि आप प्रिपरेशन अपनी करते रहें। यहाँ पे आपको प्रीपोजिशन फिल करनी है। He looked blank his watch everywhere, at, upon, for और बाय। अब तो बननी चाहिए, English का बहुत प्रैक्टिस करा चुकी हूँ, टॉपिक सब घुमा फिरा के वैसे ही वही रहते हैं ग्रामर की। तो यहाँ पे जो सही आंसर होता है इसके लिए वो हो जाता है आपका option number C for his watch. He looked for his watch everywhere. Look for का मतलब होता है तलाश करना, तो उसने मतलब हर जगह अपनी घड़ी ढूंढी, ये इसका सेंस आ जाएगा। Which is the correct passive voice of the following sentence? Passive voice में चेंज करना है। They have painted the door, they have painted the door. तो जाहिर सी बात है चेंज करिए, the door उठा के पहले रखना है, सब में रखा है। अब आगे सोचिए क्या होगा। तो जब कभी भी हैज़ हैव का यूज़ हुआ हो एक्टिव वॉइस में, तो पैसिव में हैज़ हैव के साथ बीन लग जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका हैज़ या हैव बीन होना चाहिए, यहीं पे सिर्फ हैज़ बीन है, बाकी में तो हैज़ का नामो निशान ही नहीं है, तो वैसे भी यही सही है। और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगती है हमेशा पैसिव में, तो आपका हो जाता है पेंटेड। ठीक है, अब यहाँ पे बाय देम हो सकता था, बाय देम हो सकता था क्योंकि यहाँ पे दे लिखा हुआ है, लेकिन अगर नहीं भी लिखा हुआ है तो इट्स ओके। अगर बाय देम लिखा होता तो हम उसको सही मानते सबसे पहले, बट नहीं लिखा है तो इतना ही है, तो आपका ऑप्शन नंबर इनमें से बी सही हो जाता है। Which one of the following word can be made plural by adding a suffix en? En जोड़कर पीछे वर्ड के en अगर आप लगा दें तो कौन सा वर्ड है जो बहुवचन हो जाएगा, कौन सा शब्द है जो अभी एक वचन में बहुवचन में प्लूरल में हो जाएगा? बस, बॉक्स, ऑक्स, टैक्स। इसमें ई एन लगाइए, इसमें ई एन लगाइए, इसमें भी ई एन लगाइए, इस पर लिखते नहीं बनता, इसमें भी। अब आप देखिए कि कौन सा वर्ड है जो सेंसफुल बन रहा है। हमें तो लग रहा है कि वर्ड ही सब गलत सलत बन रहे हैं यहाँ पे। तो बिल्कुल ऑक्सन वाला जो है वो आपका सही हो जाता है, ठीक है। ऑक्स मतलब एक हो जाता है, उसमें ई एन लगा देते हैं। कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं आपके, जैसे चाइल्ड है, चाइल्ड में आप आर ई एन लगाते हैं, चिल्ड्रन हो जाता है, बहुवचन हो जाता है। मैन है, M A N, A N को आप रिप्लेस करते हैं ई एन से, मैन हो जाता है, तो ये आपका बहुवचन हो जाता है। वुमेन भी वैसे ही है, ऑक्स भी वैसे ही है, ठीक है, बैल हो जाता है। चलिए देखेंगे next. Choose the correct word to complete the given sentence. Blank I speak to the principal for one day leave. Can, may, must, should. अब जाहिर सी बात है कि क्या आना चाहिए, क्यों क्या यार क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सेंस का सेंस आ रहा है, और वो सेंस कैसा आ रहा है कि जैसे हम खुद ही से बोलते हैं या आपस में बात डिस्कस करते हैं कि क्या मुझे प्रिंसिपल से बात करनी चाहिए एक दिन की छुट्टी के लिए, ये सेंस है। तो बी यहाँ पे सही होगा, may I speak to principal for one day leave. क्यों? क्योंकि परमिशन लेने की बात हो रही है, और परमिशन में हम जनरली में, अगर आप लोग बच्चों को भी सिखाते होंगे मे आई कम इन, मैं अंदर आ जाऊँ, तो जब कभी भी परमिशन का जहाँ पे बात आता है तो वहाँ पे आपका मे का यूज़ करना सबसे ज़्यादा सुटेबल होता है। क्या मुझे बात करनी चाहिए, अगर चाहिए के सेंस में आता तो शुड भी आप यूज़ कर सकते थे, लेकिन मे जो है यहाँ पे सुटेबल आ जाएगा कि क्या मैं एक दिन की छुट्टी के लिए प्रिंसिपल से बात करूँ, ये सेंस आ जाएगा, ठीक है। Choose the correct spelling, continuous की सही स्पेलिंग बतानी है। अभी हम लोगों ने हाल ही में टेंस पढ़ा है, उसमें हम लोगों ने पढ़ा था कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, C O N T I N U O U S, मतलब निरंतर, लगातार। Choose the correct part of speech of the, okay, यहाँ पे जो इटैलिक वर्ड लिखे हुए हैं उसका आपको बताना है part of speech. Namita wore a dark green sari, dark green sari, ध्यान दीजिएगा, ऑन हर वेडिंग। यहाँ पे डार्क ग्रीन साड़ी क्या है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है या एडवर्ब है। बुक्स कभी कभी कमेंट्स में, अभी कल भी शायद कमेंट आया था कि English के लिए कोई अच्छी बुक सजेस्ट करने के लिए आता है। देखिए अगर आपको ग्रामर पढ़नी है तो कहने को तो बुक वगैरह बहुत सारी है, लूसेंट वगैरह मैं जनरली अपने जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं उनको रेफ़र करती हूँ वगैरह वगैरह। लेकिन क्योंकि अगर आप बेसिक से पढ़ रहे हैं तो मेरा ये मानना है कि स्कूल के बच्चों की बुक पढ़िए, उससे अच्छी ग्रामर की बुक आपको कहीं मिलेगी नहीं। लेवल वाइज पढ़ना स्टार्ट करिए, first class, second class, third class, फिर इस तरह से आते आते आएंगे, फिर आपको ग्रामर में कोई कम्पीट नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, अच्छे से पढ़िए और बहुत उनकी बुकों में बहुत सरल भाषा में चीज़ें दी रहती हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ दिया रहता है। अब लेकिन ये है कि उनका बुक जैसे आप प्राइवेट स्कूल्स की जो बुक लगती है उससे मैं पढ़ने की बात कर रही हूँ, तो उसमें English टू English ही दिया रहता है। तो इनकेस अगर आप English समझने में थोड़ा सा आपको दिक्कत होती है तब आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तब उसके लिए फिर मैं आपको लूसेंट जो है वो रेफ़र करती हूँ, क्योंकि वो बुक जो है मैंने अच्छे से देखा है, उसको समझा है, जिसमें हिंदी से भी थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन अगर हो तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। वैसे मिलती नहीं है बेसिकली, कुछ बुक्स आपको मिल जाएंगी जिसमें हिंदी से पूरा एक्सप्लेनेशन रहेगा, तो आप अपने हिसाब से, सुविधा के हिसाब से आपको जो चीज़ समझ में आए वो ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होती है। पर बच्चों की बुक से बेस्ट कुछ नहीं है, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट रहता है और एकदम छोटी छोटी चीज़ें दी रहती हैं। खैर चलिए देख लेते हैं इसके लिए जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाता है। तो यहाँ पे डार्क ग्रीन जो है एक्चुअली वो एडजेक्टिव है और सारी जो है वो क्या है, नाउन को मॉडिफाई कर, मतलब नाउन है। तो यहाँ पे हम क्योंकि नाउन अलग दिया है, एडजेक्टिव अलग दिया है, सब कुछ अलग है, तो डार्क ग्रीन की अगर से हम बात करते हैं तो ये नाउन एडजेक्टिव हो जाता है। सारी भी क्योंकि यहाँ पे इटैलिक में लिखा है ये नाउन हो जाता है। तो ये एक कॉन्ट्रोवर्सल क्वेश्चन है, यहाँ पे या तो सिर्फ डार्क ग्रीन को इटैलिक होना चाहिए था या फिर सिर्फ साड़ी को, ठीक है। कॉन्ट्रोवर्सल क्वेश्चन है, आपने नाउन एडजेक्टिव दोनों में से कुछ भी गेस किया होगा तो ठीक है, पर क्योंकि डार्क ग्रीन साड़ी कुल मिला के बात साड़ी की हो रही है तो सबसे सुटेबल अगर एग्जाम में आ गया, मान लीजिए एग्जाम में आ गया, अब आपको लगा के तो आना ही है, तो आपको नाउन लगाना है, क्योंकि भले ही उसकी विशेषता के साथ बताया जा रहा है पर बताया तो साड़ी के भी बारे में जा रहा है, यानी कि नाउन के बारे में ही जा रहा है, तब आपको नाउन लगा के आना है। Fill in the correct word in the given sentence. The higher you go blank harder you fall. As so the none of these. Option number C C होता है the higher you go the harder you fall, ये करेक्ट आंसर होगा। जनरली the का यूज जो है सुपरलेटिव डिग्री या के एडजेक्टिव के साथ यूज़ किया जाता है। जब दो परस्पर निकट वस्तु में तुलना की जा रही हो तब द का यूज़ कंपैरेटिव डिग्री के साथ भी किया जाता है। तो यहाँ पे हार्डर जो है वो कंपैरेटिव डिग्री लिखा है, हायर कंपैरेटिव डिग्री है, तो द का यूज़ हमें यहाँ पे करना है। Choose the correct form of verb to fill in the blank in the given sentence. This mango blank sweet. Tasty, taste, tasting, tastes. So यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। This mango, एक मैंगो की बात हो रही है, है ना, तो आपका क्या है, वर्ब के साथ में एस ई एस कुछ लग जाता है तो वही आपको लगाना है, क्योंकि आपका जो सेंटेंस है वो है क्या, सिंपल प्रेजेंट टेंस में अफर्मेटिव सेंटेंस है। Find out the correct figure of a speech in the given line love is blind. हालांकि फिगर ऑफ अ स्पीच जो है अभी फिलहाल आया नहीं, बट फिर भी आपको पढ़ के जाना है।
इस बार कुछ भी चीज़ छोड़नी नहीं है, ट्वेल्थ लेवल तक का सब कुछ पढ़ना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाता है आपका option number C, personification. Love is blind, मतलब ये क्या है कि प्यार अंधा है। अब अंधा कौन होता है? अंधा तो कोई इंसान हो सकता, कोई जीवित वस्तु होगी, या जीवित वस्तु नहीं होती, मतलब जीवित इंसान होते हैं, जानवर होते हैं, कोई जीव होगा वही अंधा हो सकता है, कोई सामान तो अंधा नहीं हो सकता। तो यहाँ पे जो एक भावना है लव, इसको कंपेयर किया जा रहा है, इसको मतलब व्यक्ति के रूप में दिखाया जा रहा है, ठीक है, मानवीकरण किया जा रहा है। तो जो मानवीकरण आपका अलंकार होता है उसी को English में हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन, ठीक है। तो यहाँ पे निर्जीव वस्तु या भाव को सजीव मानकर जब वर्णन किया जाता है, जैसे कि वो कोई सजीव हो, तब वहाँ पे आपका पर्सोनिफिकेशन होता है। एडवर्ब यहाँ पे आपको बताना है, ही फ्रिक्वेंटली कम्स अनप्रिपेयर्ड। एडवर्ब क्या है? ही फ्रिक्वेंटली कम्स अनप्रिपेयर्ड। तो देखिए कम्स यहाँ पे वर्ब है, जाहिर सी बात है, और इसको क्वालिफाई कर रहा है फ्रिक्वेंटली वर्ड, यानी कि ये आपका एडवर्ब हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। तो सेशन हमारा छोटा सा था, मुझे पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन चला जाया करे। So thanks for watching, keep studying and bye bye.